नमस्कार दोस्तों, Emitra Gyan यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे state bank of india में नया अकाउंट खुलवाने के लिए, चाहे आप बचत खाता या फिर करंट खाता खुलवा रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी documents की यहाँ पर आवश्यकता होगी, और आपको यह भी बताएंगे कि एक state bank of india में नया अकाउंट खुलवाने के लिए कितने पैसों की ज़रूरत होती है। तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो चलिए वीडियो बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि भारतीय state bank of india में नया खाता खुलवाने के लिए अभी वर्तमान समय की बात करें तो कुल तीन तरह के ही documents की आवश्यकता पड़ती है। दोस्तों, क्योंकि मैं आपको एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूं, पिछले दस दिनों पहले मैंने भारतीय state bank of india में सेविंग अकाउंट यानी बचत खाता खुलवाया था। तो आपको पूरा डिटेल से मैं बताऊंगा कि मेरे को कौन-कौन से documents की यहाँ पर आवश्यकता हुई और कितने पैसे नया खाता खुलवाने के लिए मेरे लगे थे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता दूं कि ये तीन तरह के documents है। एक तो आपके पास आधार कार्ड है तो आपको आधार कार्ड की फोटोकॉपी करवा लेनी है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगेगी। दूसरा पैन कार्ड की फोटोकॉपी, अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो बैंक में ही आपको एक फॉर्म साठ मिल जाएगा, उस फॉर्म को आपको भरकर लगा देना है। थर्ड नंबर documents की आवश्यकता होगी वो है दो पासपोर्ट साइज फोटो, रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो आपको खिंचवानी है। इसी के साथ आपको खाता खुलवाने का जो फॉर्म आता है वो बैंक से ले लेना है। आपके पास में जो भी आसपास state bank of india की ब्रांच है वहां जाकर आप आसानी से नया खाता खुलवाने के लिए फॉर्म आप ले सकते हैं। उस फॉर्म को आप चाहे तो खुद भर सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए मैंने चैनल पर एक वीडियो बनाकर पहले ही डाल दिया है, आप उस वीडियो को देखकर भी आसानी से भारतीय स्टेट बैंक में नया खाता खुलवाने का फॉर्म आप भर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अब बात आती है कि एक नया खाता खुलवाने के साथ आपका कितना पैसा का खर्च आएगा। तो आपको बता दूं कि मेरे केस के अंदर मैं राजस्थान का निवासी हूं। जब मैंने भारतीय स्टेट बैंक में नया खाता खुलवाया तो मेरे पंद्रह सौ रुपये लगे थे। जब बैंक कर्मचारियों से मैंने बात की तो उन्होंने बताया कि पाँच सौ रुपये का आपका इंश्योरेंस होगा और हज़ार रुपये आपके अकाउंट में डाल दिए जाएंगे। तो आपको ये भी मालूम हो गया कि कितना खर्च आएगा। अगर आप भारतीय स्टेट बैंक में बचत खाता खुलवाना जा रहे हैं तो पंद्रह सौ रुपये का आपको, राजस्थान के निवासी है तो खर्चा आएगा। इसी के साथ हो सकता है कि राजस्थान के अलावा अन्य राज्यों में भी यही राशि लगती होगी मेरे हिसाब से, लेकिन आप बैंक कर्मचारी से पूछ भी सकते हैं अगर आप राजस्थान के अलावा अन्य राज्य के निवासी है। और आपको ये तीन documents यानी documents की बात करें तो दो ही, आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासपोर्ट साइज फोटो फॉर्म आपको बैंक से ले लेना है, या फिर अगर आपके पास कोई ई मित्र की दुकान है तो वहाँ से भी मिल जाएगा। आप देख सकते हैं आजकल sbi बैंक के कस्टमर सर्विस पॉइंट भी होते हैं, वहाँ पर ऑनलाइन भी आप ये खाता खुलवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल Emitra Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही banking से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।